नमस्कार मैं हूँ वसीर मकरम, हाजिर हूँ मैं इस वक्त की सबसे बड़ी खबर के साथ CIV इंडिया नियूस पर परदर्शन करने लगे और आरूप लगाया कि गाउं के आराजी नंबर 329 जो 0.27 हेक्टियर भूमी है जो कि सरकारी खाते में खलिहान के नाम से दर्ज है उस पर ग्राम परदान द्वारा लेखपाल के मिली भगत से दबंगई द्वारा सरकारी जमीन पर जो कि खलिहान है उस जमीन पर सारोजनिक साचालेयों पंचायत भवन और कुछ प्राइवेट साचालेयों का निर्माड जबरिया करवा रहा है ग्रामीडों ने आरोप लगाए कि उसी जमीन पर दलितोदारा बुद्वार को गौतमबुद की प्रतिमा रखे जाने के लिए पाए का निर्माड किया जा रहा था जिसको लेकर प्रधान उक्त प्रतिमा रखने से दलितों को मना कर दिये और निर्माड करने से रोख दिया इसके बाद ग्रामीड दरजनों के संख्या में तहसिल मुख्याले पर पहुँश कर प्रदर्शन करने लगे और तहसिल्दा सगडी विजेंदर उपाध्याई को ग्यापन सौप कर मांग किया कि यदि उक्ते जमीन जोकी खलियहान उस पर ग्राम प्रदान यदि भौन का निर्माड कार भी रुखा जाए यदि ऐसा नहीं किया जाता तो हम लोग साड़क पर उतर कर धरना पताशन करने के लिए बाद होंगे वहीं तहसिलदा सगडी बिजेंदर उपादिहाय ने टीम बना कर जाच करने की बात कही है और कहा यदि सरकारी जमीन पर निर्माड किया जा रहा है तो ऐसे निर्माड को धोस्त करने का उन्होंने आश्वासन दिया इसके बाद ग्रामीड वापस चले गए पां सालों में लेकपाल की मिली बहस से प्रदान की मिली बहस से अवैद काम हुआ है जैसे कि लेट्रिंग बनवा दिये ग्राम सबाद में किसी ब्यक्त की तिन सेट लगवा दिये उसका कोई विरोध नहीं किया आज आदमी सभी लोग मिलके गवतन पर का अनावर्ण करने जा रहे थे उनको रोग दिये लोग जिस पर 140 बने हो जमीन कैसे है सब अरिजन खलियान है जो जो साहब से मिले साहब नहीं क्या कि उसी पर करवाई होगी उसके लिए आप लोग क्या चाहते हैं हम लोग भी 14 आइक करवाई हो ठीए सियाई विंडियानूस की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबातर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोडिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें